प्यारे बच्चों को मेरा नमस्कार। mk education chenal में आपका स्वागत है। आइए बच्चों, aetgred abhyash pustika विषय विज्ञान कक्षा आठवीं की यह पुस्तक है। आज इस पे हम कार्य करेंगे। इसके पूर्व में भी हमने विज्ञान के पाठों पे कार्य कर चुका है। तो आज हम एक नए चैप्टर को लेके आपके बीच उपस्थित हुए हैं। aetgred वर्कबुक प्रश्नोत्तर पुस्तिका कक्षा आठवीं विषय विज्ञान। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। जो चीज़ आपको अपनी aetgred abhyash pustika में लिखना है तो वीडियो को रोककर या पुश करके आप इसे लिख लीजिए। इसके पूर्व में हमने पाठ एक से लेके पाठ आठ तक कार्य कर चुके हैं, पेज नंबर तीन से अट्ठाईस तक। आज हम बल तथा दाब पाठ नंबर हमारा ग्यारह दिया गया है, पेज नंबर बत्तीस से आगे के प्रश्नों को हम देखेंगे। आइए शुरू करते हैं। पाठ ग्यारह बल तथा दाब। अति लघुत्तरीय प्रश्न दिया गया है। पहला प्रश्न है, काटने तथा सुराख करने वाले औजारों के किनारे सदैव तीक्ष्ण क्यों होते हैं? उत्तर देखते हैं। काटने काटने का सुराख करने वाले काटने तथा सुराख करने वाले औजारों के किनारे सदैव तीक्ष्ण होते हैं ताकि सतह क्षेत्र को कम किया जा सके और लागू दबाव को बढ़ाया जा सके। प्रश्न नंबर दूसरा है, किसी पृष्ठ पर लगने वाले दाब को परिभाषित कीजिए व सूत्र विज्ञान लिखिए। तो उत्तर देखते हैं। किसी सतह के इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले अभिलंब बल को दाब कहते हैं। इसकी इकाई न्यू, न्यूटन प्रति वर्ग मीटर होती है। दाब एक अदिश राशि कहलाती है। दाब बराबर बल बटे क्षेत्रफल इसका सूत्र होता है। अब हम देखते हैं प्रश्न नंबर तीसरा, बल लगने पर किसी वस्तु में क्या-क्या परिवर्तन होते हैं? तो उत्तर है, वस्तु की चाल बदल सकती है। दूसरा है, वस्तु की गति की दिशा में परिवर्तन हो सकता है। तीसरा है, इससे वस्तुओं का आकार परिवर्तित हो सकता है। तो ये हो गया बल लगने पर किसी वस्तु में होने वाले परिवर्तन। पेज नंबर बत्तीस कंप्लीट होता है। तैंतीस नंबर के पेज पर हम कार्य करते हैं। चौथा प्रश्न है, जब किसी गुब्बारे को फुलाते हैं तो गुब्बारे के मुंह को बंद क्यों बंद करना पड़ता है? उत्तर है, क्योंकि यदि हम गुब्बारे का मुंह ना बंद करें तो गुब्बारे के अंदर भरी हुई हवा बाहर आ जाएगी और गुब्बारा बुझ जाएगा, इसलिए गुब्बारे को बंद करना पड़ता है। लघु उत्तरीय प्रश्न के अंतर्गत पांचवा प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित सारणी में वस्तु की स्थिति के समकक्ष कार्य को अपघर्षण व अभिकर्षण में व्यक्त कीजिए। उत्तर है, सरल क्रमांक दिया गया है एक से पाँच तक। स्थिति का वर्णन यहाँ पे दिया है कार्य, धक्का देना, चयन करना, खींचना, ठोकर मारना, उठाना, झुकाना, उठ, उड़ाना, फेंकना, बंद करना, प्रहार करना, ऊपर उठाना। और यहाँ दिया है कार्य को व्यक्त कर सकते हैं अपकर्षण या अभिकर्षण। पहला है मेज पर रखी हुई पुस्तक को गतिशील बनाना, तो इसके अंतर्गत हम देखेंगे धक्का देना। कार्य यहाँ पे दिया गया है अपकर्षण का। दरवाजे को खोलना या बंद करना, तो यहाँ पे आ जाएगा धक्का देना या खींचना, तो ये भी अपकर्षण के अंतर्गत और अभिकर्षण दोनों इस पे लागू होता है। कुएं से पानी की बाल्टी से बाल्टी को खींचना, तो ये हो गया अभिकर्षण। फुटबॉल के खिलाड़ी का पेनाल्टी टिक लेना, चयन करना, ये हो गया अभिकर्षण के अंतर्गत। और किसी मेज की दरा को जो दराज होता है उसको खोलना या खींचना, ये भी हो गया अभिकर्षण। इस प्रकार हमने प्रश्न नंबर पाँच के उत्तरों को जाना है। आइए बच्चों प्रश्न नंबर छठवां देखते हैं। द्रव बर्तन की दीवारों पर समान गहराई पर समान दाब डालने क्रियाकलाप द्वारा दर्शाइए। तो इस क्रियाकलाप की को करने के लिए सबसे पहले प्लास्टिक की खाली बोतल या फिर बेलनाकार बर्तन लीजिए। बोतल के पेंदे के चारों पास चारों दिशाओं में चार सुराख कीजिए। ध्यान दीजिए कि सुराख पेंदे के समान ऊंचाई पर हो। अब बोतल को पानी से भरिए। आप देखेंगे कि सुरागों से पानी बराबर मात्रा में बराबर दूरी में गिरता है। इस तरह स्पष्ट होता है कि द्रव बर्तन के दीवारों पर दबाव डालते हैं। पेज नंबर तैंतीस कंप्लीट होता है। पेज नंबर चौंतीस पे हम कार्य करते हैं। प्रश्न नंबर सातवां है, वायुमंडलीय दाब से क्या समझते हैं, उदाहरण द्वारा समझाइए। तो उत्तर है, वायुमंडलीय दाब पृथ्वी के वायुमंडल में किसी सतह की एक इकाई पर उससे ऊपर की हवा के वजन द्वारा लगाया गया बल है। अधिकांश परिस्थितियों में वायुमंडलीय दबाव का लगभग सही अनुमान मापन बिंदु पर उसके ऊपर वाली हवा के वजन द्वारा लगाया जाता है। प्रश्न नंबर आठवां है, कूली भारी बोझ उठाते समय अपने सिर पर कपड़े का गोल लपेटे लपेट कर क्यों रखते हैं? <coughs> तो उत्तर है, कूली भारी बोझ उठाते समय अपने सिर पर कपड़े को लपेट कर रखता है ताकि <coughs> भारी वस्तु का संतुलन बना रहे और वस्तु गिरे नहीं। अगले पेज की ओर चलते हैं। पैंतीस नंबर का पेज है, नौवां प्रश्न है। देखो उत्तरी प्रश्न देखते हैं। असंपर्क बल किसे कहते हैं? स्थिर वैद्युत बल व गुरुत्वाकर्षण बल को उदाहरण द्वारा समझाइए। उत्तर, वह बल जो किसी वस्तु के संपर्क में आए बिना ही वस्तु बल का अनुभव करे असंपर्क बल कहलाता है। स्थिर वैद्युत बल एक आवेशित वस्तु द्वारा किसी दूसरी आवेशित अथवा और निश्चित वस्तु पर लगाया गया बल स्थिर विद्युत बल कहलाता है। अब है गुरुत्वाकर्षण बल किसे कहते हैं? तो कणों के बीच कार्य करने वाले पारस्परिक आकर्षण को गुरुत्वाकर्षण तथा उससे उत्पन्न बल की को गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। प्रश्न नंबर दसवां है, निम्नलिखित को समझाइए, द्रवों द्वारा लगाया गया दाब। उत्तर है, द्रव में दाब, द्रव के अणुओं के द्वारा बर्तन की दीवार अथवा तली के प्रति एकांक क्षेत्र पर लगने वाले बल को द्रवी, द्रव का दाब कहते हैं। द्रव के अंतर किसी बिंदु पर द्रव के कारण दाब, द्रव की सतह से उस बिंदु की गहराई एच, द्रव के घनत्व डी तथा गुरुत्वाकर्षण तरंग जी के गुणनखंड के बराबर होती है। पेज नंबर पैंतीस कंप्लीट होता है। पेज नंबर छत्तीस पे हम कार्य करते हैं। दूसरा इसके अंतर्गत जो प्रश्न बनता है चुम्बकीय बल, तो इसका उत्तर देखते हैं। चुम्बकीय बल वह बल है जो विद्युत आवेशित वस्तुओं के बीच आकर्षण प्रतिकर्षण होता है। उनके गति के कारण चुंबक की मध्यस्थता चुम्बकीय क्षेत्र द्वारा किया गया आ, किया जाता है। विद्युत धारा या चुम्बकीय विद्युत चुम्बकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है और बदले में वह क्षेत्र क्षेत्रों में रहने वाले अन्य कणों पर चुम्बकीय बल प्रदान करता है। अब देखते हैं पेशी बल किसे कहते हैं। तो उत्तर है पेशी बल हमारी मांसपेशियों अनेक कार्य जैसे पानी से भरी बाल्टी उठाना, गाड़ी को धक्का देना आदि बल के द्वारा करती है। इसी प्रकार बैलों के द्वारा बैलगाड़ी को खींचना, घोड़ा द्वारा सवारी जो सवारी की जो गाड़ी होती है सवारी को खींचना करना आदि क्रियाकलाप भी पेशी बल के द्वारा ही होता है। तो बच्चों, आज हमने एडगुट aetgred अभ्यास पुस्तिका के अंतर्गत इस पुस्तक पे कार्य किया है। आपको ज़रूर यह वीडियो समझ आया होगा। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। धन्यवाद।